हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के मॉड्यूल में देखेंगे कि हम कूपन ऑप्शन कैसे अप्लाई करेंगे WooCommerce की वेबसाइट के अंदर। जैसे हमने WordPress के अंदर वेबसाइट बनाई है ई कॉमर्स, उसके अंदर कूपन का लॉजिक अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे आप कूपन बनाना चाहते हैं कि दस परसेंट का डिस्काउंट है, आज आप इस कूपन को यूज करेंगे। यूजर्स भी आप सेट कर सकते हैं, प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग भी कूपन सेट कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस हम देख लेंगे कि ये कहाँ पे मिलता है। और एक कूपन का ऑप्शन मैं क्या करूंगा, आप लोगों को अप्लाई करके भी दिखाऊंगा, जिससे आप इसको यूज कर पाए और इंप्लीमेंट कर पाए। तो चलिए हम देखते हैं कि कूपन का लॉजिक क्या होता है, कूपन का ऑप्शन बनेगा कैसे, हम कूपन को क्रिएट कैसे करेंगे और कैसे अप्लाई करेंगे। ये सारी चीजें हम क्या करते हैं, क्लियर करते हैं। और ये पूरा का पूरा काम हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे, जिससे आपके सामने चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। देखिए ये हमारा कार्ट वाला पेज है, थोड़ा मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। ये तो शिपिंग का पूरा प्रोसेस है जो हमने क्या कर रखा है, लगा रखा है। और यहाँ पे देखिए डैशबोर्ड है। अब डैशबोर्ड में क्या है आपको दिख जाएगा। देखिए डैशबोर्ड में अपने को दिखेगा कि कहाँ पे कूपन ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे WooCommerce के अंदर यहाँ पे देखिएगा कूपन्स होता है, तो कूपन्स में जाइएगा, कूपन्स क्रिएट करना पड़ेगा अपने को पहले। तो यहाँ पे ऐड कूपन का ऑप्शन आता है। ऐड कूपन मतलब एक कूपन क्रिएट करना है। यहाँ पे कूपन का कोड आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं, नहीं तो आप जनरेट कर सकते हैं। ये एक रैंडम कोड जनरेट करके क्या करेगा, अपने को देगा। और यहाँ पे कूपन का नाम दे सकते हैं कि ten percent discount all product करके मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, एक नाम लिख दिया, जिससे आप दिखा पाए कि ये कूपन का कोड क्या है, आ जाएगा और वहां पे लिखा हुआ भी आ जाएगा। ये कूपन कोड है, ये इसका डिस्क्रिप्शन हो गया। अब आते हैं देखिए मेन ऑप्शन पे, जनरल मतलब फिक्स कार्ड डिस्काउंट करना है, मतलब फिक्स प्राइस का डिस्काउंट करना है, परसेंटेज में डिस्काउंट करना है, या फिक्स प्रोडक्ट डिस्काउंट करना है, मतलब हर प्रोडक्ट पे कितने रुपए का डिस्काउंट है। तो मैं परसेंटेज के अकॉर्डिंग करता हूँ, परसेंटेज मुझे टेन परसेंट करना है। और यहाँ पे अलाउ फ्री शिपिंग वाले को करना है, तो आप इसको भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अलाउ फ्री शिपिंग पे क्या कर देता हूँ, चेक कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं बताता हूँ कि मेरी एक्सपायरी क्या होगी कूपन की, मतलब कौन सी डेट का एक्सपायर होगा, जिस दिन क्रिएट कर रहे हो उसके बाद से वो डेट स्टार्ट हो जाएगी। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया कि अट्ठाईस तारीख को ये कूपन क्या हो जाएगा, एक्सपायर हो जाएगा, और मैं यहाँ से इसको क्या कर दूंगा, पब्लिश कर दूंगा। तो एक कूपन बना दिया है, कूपन का कोड ये क्लियर है, कूपन का एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन है, ये डिस्काउंट टाइप क्या है, परसेंटेज है, कूपन अमाउंट क्या है, टेन परसेंट का डिस्काउंट है, अलाउ फ्री शिपिंग पे कर ही रखा है आपने, और एक्सपायरी डेट सेट कर दी। अब देखिए यूजर रिस्ट्रिक्शन में आते हैं। यूजर रिस्ट्रिक्शन में क्या है, मिनिमम स्पेंड कितने कर सकते हैं यूजर, मैक्सिमम कितने कर सकते हैं, इंडिविजुअल यूज ओनली करना चाहते हैं मतलब पर्टिकुलर यूजर को करना चाहते हैं, exclude sale item, sale item पे भी करना चाहते हैं, प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि यूजर रिस्ट्रिक्शन में किन किन यूजर के अकॉर्डिंग रिस्ट्रिक्शन लगाना चाहते हैं, प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग रिस्ट्रिक्शन लगाना चाहते हैं, ये ऑप्शन अपने पास क्या है, अवेलेबल है। अब देखिए यूजेस लिमिट, यूजेस लिमिट का मतलब कितने यूजेस कर सकते हैं आप। यूजेस लिमिट पर कुमर पर कूपन का मतलब है, जैसे आपने यहाँ पे दो दे दिया है और दो बंदों ने अगर कूपन यूज कर लिया तो ये कूपन एक्सपायर हो जाएगा, ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। लिमिटेड यूजर एक्स आइटम मतलब किसी आइटम पे आप इसकी लिमिटेशन बढ़ाना चाहते हैं।
या यूजेज लिमिटेड पर यूजर, अगर आपको यूजर के अकॉर्डिंग लिमिट लगानी है कि एक कूपन एक यूजर एक बार में अप्लाई कर सकता है, तो वो भी आप यहाँ पे क्या कर पाएंगे, सेट कर पाएंगे। ये ऑप्शन ये हमें क्या करता है, कूपन में प्रोवाइड कराता है। हमने कूपन बना लिया है, ये ऑप्शन तो हम आ, देख लेंगे जब भी जरूरत पड़ेगी उसके अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। पर हमारा जो मेन लॉजिक था वो यही था कि हमारा कूपन का कोड ये है, कूपन का कोड मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको अपडेट करता हूँ एक बार। देखिए कितना था, टेन परसेंट, थोड़ा क्लियर देखिएगा कि टेन परसेंट का हम डिस्काउंट दे रहे हैं। हम जाएंगे यहाँ पे कार्ट वाले पेज पे और देखिए कार्ट वाले पेज पे क्या होता है, यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने पे यहाँ पे देखिए अप्लाई कूपन का ऑप्शन होता है, यहाँ पे कूपन का कोड डालिए और यहाँ से अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने पे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आएगा कूपन अप्लाइड सक्सेसफुली, और यहाँ पे नीचे देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे फिफ्टी फोर रुपीज का वो दिखा रहा है। फिफ्टी फोर रुपीज क्यों दिखा रहा है, क्योंकि फाइव फोर्टी का टेन परसेंट कितना होता है, फिफ्टी फोर, तो इसने चौवन रुपए का क्या किया, डिस्काउंट किया। बाकी की चीजें उसके बाद से क्या हो जाएंगी, अप्लाई हो जाएंगी। फ्री शिपिंग है कि नहीं है, सी जी एस टी क्या है, C G S T, S G S T क्या है, उसके बाद फाइनल टोटल क्या है, ये आपके सामने क्या हो रहा है, आ रहा है। और प्रोसीड टू चेकआउट करूंगा तो वहां वाले पेज पे भी वो क्या होगा, दिखेगा। देखिए ये चौवन का दिख रहा है, डिस्काउंट अपने को मिल रहा है, मतलब चौवन रुपीज का, मतलब टेन परसेंट का। अब आते हैं कि अगर आपने यहाँ पे फिक्स कार्ड डिस्काउंट किया, फिक्स कार्ड डिस्काउंट का मतलब आ, मैंने यहाँ पे दो सौ रुपए कर दिया, तो दो सौ रुपए मतलब फिक्स हो गए, मतलब आपका कितना भी ऑर्डर होगा वो दो सौ रुपए का क्या करेगा, वहां पे डिस्काउंट करेगा। देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे दो सौ रुपए आ गया, आ, क्योंकि वो कूपन तो ऑलरेडी अप्लाई था, तो उसने मेथड देखा होगा कि कौन सा मेथड लगा है, टाइप क्या लगा है, अभी परसेंटेज का लगा था, अब हमने फिक्स का कर दिया, तो फिक्स के अकॉर्डिंग दो सौ रुपए का क्या मिल रहा है, डिस्काउंट मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे तीसरा ऑप्शन और था, तीसरा ऑप्शन था fix product discount. Fix fix product discount का मतलब हर प्रोडक्ट पे मैंने कहा कि मुझे पांच रुपए का डिस्काउंट चाहिए और मैंने यहां से अपडेट कर दिया, और मैं जाके यहाँ पे क्या करूंगा, रिफ्रेश करूंगा। अब रिफ्रेश करने पे आप देखिए कुछ अमाउंट आएगा, वन फिफ्टी आया। अब वन फिफ्टी किस हिसाब से आया, पहले आप कार्ट में देखिए कितने प्रोडक्ट हैं आपके, तो कार्ट में अगर तीस प्रोडक्ट है तो तीस इंटू फाइव करेंगे तो वन फिफ्टी का ये डिस्काउंट अपने को क्या कर रहा है, दे रहा है। ये प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आपने फिक्स डिस्काउंट कर दिया। तो मोस्टली जो वेबसाइट यूज करती है वो परसेंटेज के अकॉर्डिंग यूज करती है, हम परसेंटेज के अकॉर्डिंग डिस्काउंट दे देते हैं या फिक्स प्राइस के अकॉर्डिंग। प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग डिस्काउंट थोड़ा कम ही होता है, और मैं यहाँ से इसको क्या कर दूंगा, अपडेट कर दूंगा। तो पांच परसेंट का है, देखिए मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो पांच परसेंट का डिस्काउंट वहां पे क्या होगा, दिखने लगेगा, ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ आ रहा है। इन मेथड्स को आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, देख के अप्लाई कर सकते हैं। यूजेस को, यूजेस लिमिट को, ये सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, उनको देखेंगे आप अपने अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मेरा बस ये लॉजिक था कि आपको बता देना कि कूपन बनता कैसे है और कूपन यूज कैसे करते हैं। चलिए मान लीजिए जाए कि यहाँ पे जाते हैं और जो हमने कूपन बनाया जर्नल के अंदर, और यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे मैंने मान लो आज की डेट है ट्वेंटी टू और मैं यहाँ पे ट्वेंटी वन कर देता हूँ और इसको अपडेट कर देता हूँ।
और ये अपना कूपन का कोड है और मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा आपके पास कि आपका जो कूपन है वो इनवैलिड है। इनवैलिड क्यों है, देखिए मैं यहाँ पे अप्लाई करके दिखाता हूँ। The coupon has expire. Expire क्यों हुआ? क्योंकि मैंने 21 तक ही उसकी एक्सपायरी दी थी और जो आज डेट है वो क्या है, 22 है, तो 22 के अकॉर्डिंग 21 तो क्या हो गया, एक्सपायरी हो गया। तो ये एक्सपायरी का भी लॉजिक सेट करता है, आपको लॉजिक सेट करने की जरूरत नहीं है। जैसे आपने कोई कूपन बना दिया तो वो टाइम खत्म होते ही, जैसे उसका टाइम कंप्लीट हुआ वो एक्सपायर खुद ही हो जाएगा, आपको लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं है। ऐसा सिस्टम WooCommerce ने क्या कर रखा है, हमें बना के दे रखा है। बस अपना लॉजिक क्या होता है, यूज करना, जैसे कूपन को यूज करना, टैक्स को यूज करना, शिपिंग को यूज करना, उन लॉजिक्स को हम जैसे जैसे यूज करते हैं अपनी वेबसाइट क्या होती है, बनती चली जाती है। देखिए मैं पार्ट्स में इसलिए बता रहा हूं कि आपको एक एक चीजें क्या होती चली जाएंगी, क्लियर होती चली जाएंगी और आप इसको यूज कर पाएंगे। तो अभी आपके सामने क्लियर हो गया होगा कि मैं कूपन्स का लॉजिक कैसे अप्लाई करूंगा, कोई कूपन कैसे बनाऊंगा। आप कितने भी कूपन बना सकते हैं और भी कूपन ऐड कर सकते हैं, उन कूपन के अकॉर्डिंग एक्सपायरी कैसे सेट करेंगे, उसका कोड कैसे जनरेट करेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग भी कोड यहाँ पे दे सकते हैं, ये ध्यान रखना। बस कोड सेम नहीं होना चाहिए, ऐसा ना हो कि दूसरे कूपन का भी कोड सेम है। तो वो जनरेट रैंडम कोड इसलिए यूज करते हैं कि वो रैंडमली कुछ भी जनरेट करके देता है और वो यूनिक ही होता होगा, क्योंकि वो हमें क्या करता है, WooCommerce प्रोवाइड कराता है। और जैसे मैं दूसरा कूपन बनाऊंगा वहां भी रैंडमली हम जनरेट कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस हमारे सामने क्या हो गया होगा, आ गया होगा और हम इसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो अभी के पार्ट में क्लियर हो गया होगा गाइस कि हम कूपन्स को कैसे अप्लाई करते हैं और कूपन्स की सेटिंग्स कैसे करते हैं और वो वेबसाइट पे जाके इंप्लीमेंट कैसे होता है। Thank you so much guys.